Hello everyone, so guys welcome to Engineers Adda and good morning to all of you guys. आज एक छोटी सी अपडेट जो कि बहुत इंपॉर्टेंट भी है, NHPC JE civil engineering के जो एग्जामिनेशन हुए थे उसका रिजल्ट जो है रिलीज कर दिया गया है और अभी आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से यहाँ पे आपका कट ऑफ गया, कितना कट ऑफ गया और कौन-कौन से बच्चे सेलेक्ट हुए हैं और इसके बाद भी कुछ फर्दर प्रोसेस है या फिर ये फाइनल सिलेक्शन है। तो गाइस सबसे पहले बात बता दूं आपको कि ये जो एडवर्टीजमेंट था जिसमें NHPC JE के लिए रिक्रूटमेंट था, Junior Engineer civil के लिए जो एग्जाम कंडक्ट कराया गया था, जो बच्चे बहुत समय से इंतजार भी कर रहे थे अभी फिलहाल में कि सर रिजल्ट कब आएगा NHPC JE का, यहाँ पे फाइनल रिजल्ट आपके सामने आ चुका है। इस तरीके से यहाँ पे उन्होंने लिस्ट दे दी है, बहुत सारे बच्चों को सेलेक्ट किया उन्होंने। ये लिस्ट चार पांच पन्ने में है और यहाँ पे देख सकते हैं जैसे संदीप कुमार और उनके साथ साथ में रजिस्ट्रेशन नंबर भी मेंशन है, तो आप अपना रिजल्ट इस लिस्ट में चेक कर सकते हो डेफिनेटली। सबसे इंपॉर्टेंट बात कि इन्होंने कट ऑफ मार्क्स भी ऑफिशियली यहाँ पे अनाउंस कर दिया है वेबसाइट पे, तो देख सकते हैं कि कट ऑफ की अगर बात करें कि कितनी कट ऑफ गई है ब्रांच वाइज, तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए सिविल इंजीनियरिंग के लिए अगर कैटेगरी वाइज कट ऑफ की बात करूँ मैं, तो यहाँ पे जो अनरिजर्व कैटेगरी है, यूआर कैटेगरी है, वहाँ की उसकी कट ऑफ गई है लगभग लगभग यहाँ पे 152.75, अनरिजर्व के लिए एक सौ बावन दशमलव सात पाँच, ईडब्ल्यूएस के लिए गई है one forty seven, one forty seven point five zero, OBC के लिए कट ऑफ गई है 149। देखो डिफरेंस बहुत ज़्यादा नहीं है कट ऑफ में, अनरिजर्व में और ओबीसी में। एससी की कट ऑफ गई है 141 और एसटी की गई है 132 और यहाँ पे category A, category B, C और कैटेगरी डी और ई पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट के लिए ये सारी कट ऑफ गई है। साथ ही साथ यहाँ पे इन्होंने नीचे लिख रखा है कि the offer letter to the above selected candidate will be sent to their registered email ID only after the Rozgar Mela organised by the government of India dated 28/10/2023। अब देखो यहाँ पे बोला है कि 28/10/2023, कुछ ही दिन बचे हुए हैं, है ना। आपको भी पता है कि 26 तारीख हो गई, दो दिन बाद यहाँ पे बोला गया है कि 28/10/2023 के बाद आपको ऑफर लेटर आपके जो रिस्पेक्टेड मेल है ईमेल पे आपको मिलने लगेगा। फाइनली आप सेलेक्टेड हैं, अगर आपके मार्क्स अच्छे आए हैं, इस कट ऑफ से ऊपर हैं, तो आपका लिस्ट में नाम होगा और लिस्ट में नाम है तो आपको ऑफर लेटर आपके मेल एड्रेस पे मिल जाएगा। कट ऑफ बहुत सारे बच्चों के कट ऑफ मार्क्स के बराबर भी नंबर होंगे तो भी वो सेलेक्ट नहीं होंगे। उसका रीजन यहाँ पे उन्होंने मेंशन भी किया है, हर एग्जामिनेशन में ऐसा ही होता है। In case of the tie, अगर आपके मार्क्स बराबर हैं कट ऑफ के बराबर और आपके सीबीटी स्कोर मतलब बिल्कुल सेम थे लास्ट सेलेक्टेड कैंडिडेट के बराबर, उसमें वो लोग प्रेफरेंस किसको देते हैं, जिसकी एज ज़्यादा होती है। Candidate senior in age having have been प्रेफरेंस। ऑब्वियस सी बात है कि जिसकी एज ज़्यादा है उसके पास अटेम्प्ट कम है और ये रूल है हर एग्जामिनेशन का कि उसको प्रेफरेंस दी जाती है, अदरवाइज आपके कट ऑफ के ऊपर मार्क्स है तो डेफिनेटली आप सेलेक्टेड हैं। तो गाइज जितने भी बच्चे सेलेक्ट हुए NHPC JE के एग्जामिनेशन में, आप सभी को कॉन्ग्रेचुलेशंस। और इस दशहरे और दिवाली के बीच में जो ये खुशियाँ आपको मिली हैं, आपके घर में आई हैं, उसके लिए आप काबिल तारीफ़, आपकी मेहनत है, आपने बहुत ज़्यादा मेहनत करी इस एग्जामिनेशन के लिए और फाइनली आपको सफलता मिली। जो लोग यहाँ कुछ नंबर से रह गए उनको निराश होने की ज़रूरत भी नहीं है। मैं बोलूँगा कि यार एग्ज़ाम है, एग्ज़ाम आपकी ज़िंदगी नहीं है, एग्ज़ामिनेशन आपकी लाइफ को डिसाइड नहीं करते हैं। बहुत सारे लाइफ में एग्ज़ामिनेशन आएंगे। आपको अगर आपको अपनी मेहनत पे भरोसा है, आपकी प्रिपरेशन पे भरोसा है, तो इसी तरीके से मेहनत करते रहिए, आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। वंस अगेन गाइज आप सभी को कॉन्ग्रेचुलेशन जो बच्चे सेलेक्ट हुए हैं, और जो बच्चे सेलेक्ट नहीं हुए उनके पास अनेकों ऑप्शंस हैं, धीरे-धीरे और भी ऑप्शंस खुलेंगे। आप लोग अपने एग्जामिनेशन पे फोकस कीजिए, अपनी प्रिपरेशन कीजिए। अगर इंजीनियर्स अड्डा के साथ जुड़े हैं तो इंजीनियर्स अड्डा के साथ अपने प्रिपरेशन को कंटिन्यू कर सकते हैं। Thank you so much everyone, bye bye, take care. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning guys.